तो ये हमारा मटर फ्राई कितनी अच्छी बनी है, तो देखिए फ्रेंड्स। इस रेसिपी के लिए हमने फ्रेंड्स एक फ्राई पैन लिया है और तेल हमने डेढ़ चम्मच के आसपास डाला है और उसमें आधी चम्मच खरा जीरा डालेंगे और उसके बाद हरी मिर्च, इसको कि हमने दो भागों में काट के इसे डाला है और उसके बाद फिर हम इसे अच्छे से थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, अच्छे से इसे भून लेंगे। तो ये हमारा भून चुका है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो प्याज हमने दो मीडियम साइज़ का लिया है फ्रेंड्स और मटर जो है हम, हमने ढाई सौ ग्राम के आसपास लिया है। मटर के दाने ढाई सौ ग्राम के आसपास हैं और प्याज हमने मीडियम साइज़ का दो लिया है। आप चाहे तो प्याज को थोड़ी कम ज़्यादा मात्रा भी कर सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो। तो इसे हम ढक के मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से पकाएँगे। तो ये देखिए हमारा प्याज सॉफ्ट हो गया है। इस रेसिपी को बनाने में फ्रेंड्स पंद्रह से बीस मिनट लगता है। तो ये देखिए हमारा प्याज अच्छे से रोस्ट हो गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। तो अब हम इसमें अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे, जो कि ये लगभग हमने एक इंच के आसपास टुकड़ा लिया था, और इसे भी हल्का भून लेंगे ताकि इसे इसका कच्चापन निकल जाए। तो ये देखिए हमारा ये बिल्कुल प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें मटर के दाने डालेंगे। तो ये मटर के दाने हमने ढाई सौ ग्राम लिया था, मैंने आपको पहले ही बताया था। तो अब इस मटर के दाने को अच्छे से हम इसमें मिलाएंगे और बहुत ही ये चटपटी बनती है। हम लोग इसे अपने यहाँ इसे घुघनी भी बोलते हैं, मटर घुघनी। ऐसे मटर मसाला फ्राई की रेसिपी इसे बोल सकते हैं आप। तो इसे हमने ढक के लगभग दो से तीन मिनट पकाएंगे। और उसके बाद ये देखिए ये हमारा लगभग मटर पक चुका है। तो एक बार और हम कवर करके इसे अच्छे से पकाएंगे। तो ये देखिए अब बिल्कुल हमारा ये हरा मटर जो है बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, अच्छे से पक चुका है।
तो आप इस रेसिपी को इस प्रकार से बनाएँगे तो बहुत ही अच्छा बनने वाला है। मसाला अब हम ऐड करेंगे इसमें। मसाले में हमने धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला, गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये सारे मसाले हमने आधी आधी चम्मच लिया है। सिर्फ वन बाय फोर चम्मच लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी पाउडर लिया है। तो आप चाहे तो कश्मीरी पाउडर इसमें नहीं भी डाल सकते हो। तो इस मसाले को हम डालने के बाद इसे अच्छे से भूनेंगे बिल्कुल लो टू मीडियम पे। ज़्यादा फ्लेम को यहाँ पे तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो मसाला हमारा जल जाएगा, क्योंकि हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। और थोड़ी सी नमक ऐड करके हम इसे और अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए इसका कलर देखिए कितना अच्छा उभर के आया है। और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे ही मसाले को भूनेंगे और इसे थोड़ी सी और कवर कर देंगे हम, ताकि ये मसाला हमारा अच्छे से इसमें सेपरेट हो सके। तो ये देखिए फाइनली हमारा ये मटर मसाला फ्राई की रेसिपी बनके तैयार है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमारा गर्मा गर्म मटर मसाला फ्राई की रेसिपी तैयार है। तो आप इसे नाश्ते के रूप में इसे सेवन कर सकते हैं, रोटी के साथ भी इसे खा सकते हैं आप, या बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे दे सकते हैं। और इन ठंडियों में इस तरह की रेसिपी बना के आप खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो इस रेसिपी को आप एक बार अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी बनने वाला ये रेसिपी है और बहुत ही कम समय में बन जाता है। तो थोड़ी सी हम यहाँ पे प्याज के स्लाइसेस से हमने इसे गार्निश कर दिया है। तो कैसी लगी है फ्रेंड रेसिपी आपको हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।